CEN News, देश प्रदेश की ताज़ा तरीन खबों के लिए CEN News को सब्सक्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर मध्य प्रदेश में एक तरफ मौसमी बिमारियों के कारर जहां अस्पतालों में मरीजों की संख्या इतनी बढ़ गई है कि खड़े होने की भी जगह कम पड़ रही है तो वहीं अस्पतालों में स्वास्त व्यवस्थाएं भी दम तोड रही है आईए ऐसा ही एक उधारड दिखाने के लिए हम आपको ले चलते हैं मध्य प्रदेश के सागर जिले के सुर्खी में जिसके विधायक हैं मध्य प्रदेश के राजस्व एवं परिवहन मंत्री गोविंद सेंग राचपूद जहां सुर्खी सामुदाइक स्वास्त एंदर में स्टाफ और स्वास्त सुवधाईं की हमेशा ही कमी बनी रहती है एक तरफ जहां बरसाथ के मौसम में डेंगू और मलेरिया की संभावना बनी रहती है तो वही दूसरी ओर सुर्खी सामुदाइक स्वास्त केंद्र में खून की जाज करने वाली लैब टेक्निशन एक महिने की लंबी छुट्टी पर है जिसके कारण लैब में ताला लटका रहता है जिसके कारण मरीज बगेर जाज के ही अनुमत मानित बिमारी का इलाज करने को मजबूर हो जाते हैं वही जब स्वास्तेंद्र प्रभारी डॉक्टर मनी शौकिक से इस बारे में जानकारी ली तो उन्होंने बताया कि वैकल पिक व्यवस्ता के लिए ब्लॉक मेडिकल आफिसर को इस बात से अवगत कराया गया है